नमस्कार, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि किस प्रकार से किसी IPO के बारे में हम जानकारी हासिल कर सकते हैं और उसके साथ ही साथ ये भी कैसे पता कर सकते हैं कि आने वाले समय में कौन-कौन सी कंपनियों के IPO आने वाले हैं। तो इसका एक बहुत ही सरल सा तरीका है। यहाँ पर आपके सामने nseindia.com website खुली हुई है जो कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट है। यहाँ पर आप जब जाएंगे आपको बीच में यहाँ मेरा माउस का ये जो कर्सर है आप देख सकते हैं, यहाँ ऊपर लिखा हुआ है माउस के कर्सर के ऊपर IPO, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है IPO पे। और जैसे ही आप यहाँ पर IPO पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक स्क्रीन आ जाएगी। तो यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ लिखा हुआ IPO और यहाँ लिखा है करंट और फिर पास्ट इश्यूज। करंट में मतलब इस समय यहाँ पे आपको वो IPO दिखेंगे जो कि ओपन है, किस टाइप के IPOs हैं, सिक्योरिटी टाइप में, इक्विटी के है, डेप्ट के है, उसके बारे में आप देख सकते हैं। जैसे गोपाल स्नैक्स का IPO अभी खोला हुआ है तो यहाँ पे कंपनी नेम यहाँ गोपाल स्नैक्स है, आप देख सकते हैं इसके नीचे लिंक भी है। आप जब इस गोपाल स्नैक्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इस IPO के बारे में जो है डिटेल खुल जाएगी और यहाँ पे इस कंपनी का इंफॉर्मेशन आपके पास आ रहा है। आप इशू इन्फॉर्मेशन को ये बिड डिटेल्स में हम क्लिक कर रहे हैं, आप इशू इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस कंपनी की इंफॉर्मेशन आ जाएगी। और यहाँ पर ये भी यहाँ आप देख सकते हैं कि जो है उसका लॉट साइज़ कितना है, कितने मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी कितनी है, सब्सक्रिप्शन अमाउंट कितना है, मिनिमम सब्सक्रिप्शन अमाउंट कितना है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये डिमांड जो ग्राफ है, डिमांड डाटा है, ये कई सारी चीज़ें हैं जो कि आपको IPO के लिए जो है, आप अगर इसके लिए IPO भरना चाहते हैं तो उसकी आपको जानकारी दे मिल सकती है। यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ, मेरा इस गोपाल स्नैक्स से कोई लेना देना नहीं है, ये एक इन्फॉर्मेशन के लिए था। तो अभी ये कंपनी खुली थी। अब जैसे अगर हम जाएँ कि पास्ट इश्यूज, पिछले अभी कौन-कौन से IPO आए थे, तो यहाँ पर अलग-अलग कंपनियों के IPO आए थे। जैसे जेजी केमिकल के बारे में आया हुआ है, आर के स्वामी लिमिटेड IPO इसके बारे में आया था। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इसके बारे में यहाँ पर डिटेल्स मिल जाएंगी। तो इस प्रकार से जो है आप यहाँ पर IPO की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अब अगर हम बात करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से IPO है जो अभी आगे आने वाले हैं, तो यहाँ पर आप जाएंगे, आगे IPO लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ ऑल अपकमिंग इश्यूज, ये मेरा माउस के कर्सर को दिखेगा। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर वो डेटा मिल जाएगा कि कौन-कौन से IPOs अभी आने वाले हैं और उनका प्राइस बैंड क्या है।
कितना इशू साइज़ है। जैसे आपने Popular Vehicles and Services Limited पे आपने क्लिक किया, इक्विटी में था ये, तो इसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी पूरी मिल जाएगी। तो आशा करता हूँ जो लोग भी, और यहाँ पे कई सारी चीज़ें हैं होती है डाउनलोड करने के लिए जो है, तो ये आप इनको पढ़ सकते हैं अच्छे तरीके से खोल करके। तो जो भी आपको डिसीजन लेना है आप इस प्रकार से यहाँ पर जा कर के डिसीजन ले सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। और जो लोग भी मेरे इस चैनल पर नए हैं, जो ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस चैनल पे आपको इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन आगे मिलती रहेगी। और वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।